Hello all of you, welcome back to my channel. मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आ चुकी हूँ एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि आपके जीवन में क्या चल रहा है और आपकी लाइफ में क्या हो सकता है, क्या होने वाला है। तो हम आपकी लाइफ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, आपकी ओवरऑल लाइफ के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। ओके, आपकी करंट सिचुएशन को जान के और आपके फ्यूचर को प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो ये रीडिंग जनरल है, हो सकता है कि आपके साथ रेजोनेट करे या ना करे, आपको ओपन माइंडेड होकर ये रीडिंग सुननी है। ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है, हर उम्र के व्यक्ति के लिए है, timeless है। जब भी आप इस वीडियो तक पहुंचेंगे यह आपके साथ तभी रेजोनेट करेगा। और अगर आप Dream tarot channel पर पहली बार आए हैं और आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि मैं पर्सनल रीडिंग नहीं देती, तो कमेंट्स में अगर कोई मेरे नाम से या मेरे चैनल के नाम से आपको कोई व्हाट्सएप नंबर या मोबाइल नंबर देता है तो उसका विश्वास ना करें। ओके, तो चलिए जानते हैं सब कुछ आपके बारे में, आपकी लाइफ से रिलेटेड। ओके, क्या आपकी लाइफ में क्या चल रहा है? ओके, ओके, चलिए देखते हैं क्या कार्ड्स हैं। Okay, the Chariot, High Priestess, Six of Pentacles, Six of Cups and the Lovers. So we have the pair of six. Okay, six जो है वो डबल है, टू टाइम्स है हमारे पास। तो हो सकता है कि आपकी लाइफ में सिक्स इंपॉर्टेंट है, सिक्स्थ मंथ इंपॉर्टेंट है, सिक्स नंबर जो है वो इम्पॉर्टेंट है, सिक्स डेट जो है या सिक्स इयर्स या something related to six, and it is important in your life. Okay, तो व्यूअर्स आपके बारे में जानते हैं, आपकी लाइफ में क्या हो रहा है वो देखने की कोशिश करते हैं। Here we have all the cards. First of all मुझे ऐसा लगता है कि आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हैं काफ़ी टाइम से। ओके, काफ़ी टाइम से मतलब ऐसा नहीं कहना चाहूँगी कि सालों से, बट काफ़ी समय हो गया कि आप एक स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, क्योंकि यहाँ पर ये जो हाई प्रीस्टेस का कार्ड नज़र आता है ये मुझे ऐसा मैसेज या ऐसी वाइब दे रहा है जिसे आप एक स्पिरिचुअल पाथ पर चल रहे हैं व्यूअर्स, और आपने बहुत कुछ अपने आप को, बहुत कुछ आपने सीखा है, बहुत कुछ आपने स्पिरिचुअलिटी को लेकर समझा है। आपका जो इंटरेस्ट है अध्यात्म की तरफ या स्पिरिचुअलिटी की तरफ वो ज़्यादा बढ़ा है और उस वजह से आपके अंदर कुछ नेचुरल चेंजेस भी आए हैं। जैसे आप इमोशनली थोड़ा स्टेबल हो गए हैं, बहुत इंट्यूटिव हो गए हैं, आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग हो गई है। आने वाली सिचुएशन का आपको आभास हो जाता है, आपको सपने में काफ़ी सारे मैसेजेस या गाइडेंस मिलते हैं, आपको एंजल नंबर्स बहुत दिखते हैं, जो आप सोच रहे होते हैं, जो आपके दिमाग में चल रहा होता है, अचानक आपको वो रियलिटी में, रियल लाइफ में यहाँ वहाँ दिखने लगता है। तो आप स्पिरिचुअली बहुत पावरफुल हो रहे हैं। आप स्पिरिच आप स्पिरिचुअल रास्ते पर या स्पिरिचुअल पाथ पर स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं और दिख रहा है कि कैसे आपका जो सोल अवेकनिंग है वो हो रहा है। तो आपकी लाइफ में व्यूअर्स इस समय आप ऐसा हो सकता है कि आप एक स्पिरिचुअल रास्ते में हैं, एक स्पिरिचुअल जर्नी में हैं, ऐसा लगता है। और इस स्पिरिचुअल जर्नी ने आपको बहुत बदला भी है as a person, as a as an individual बहुत चेंज आया है आप में। आप इमोशनली पहले अगर बहुत वीक और वल्नरेबल थे तो अब आप बहुत बैलेंस्ड हो गए हैं इमोशनली, ओके। और ऐसा लगता है जैसे आ, अब आप रिजर्व हो गए हैं थोड़े, अपनी लाइफ को लेकर थोड़े से रिजर्व हो गए हैं, बहुत ज़्यादा ओपन अप, बहुत ज़्यादा you know expressive अब आप नहीं हैं, बहुत रिजर्व हैं। हो सकता है कि आप लोगों को मिस्टीरियस वाइब देते हैं, लोगों को ऐसा लगता है कि आप बहुत मिस्टीरियस हो गए हैं। आपके पहले के व्यवहार व्यवहार में और अब के व्यवहार में लोगों को ज़मीन आसमान का फ़र्क दिखता है। लोग ऐसा सोचते हैं कि पहले तो आप बहुत एक्सप्रेसिव थे और बहुत ओपन थे, लेकिन अब आप बहुत रिजर्व हो गए हैं, बहुत क्वाइट हो गए हैं और आप बहुत मिस्टीरियस और सिक्रेटिव हो गए हैं। तो ये जो मिस्टीरियसनेस क्रिएट हुई है, ज़रूरी नहीं है कि आप मिस्टीरियस हो गए हैं, वो तो ये जो नेचुरल चेंज आया है आप में, इस वजह से लोगों को लगता है। तो ये जो मिस्टीरियस मिस्टीरियसनेस जो बनी है, ये जो क्रिएट हुई है, इससे लोगों की क्यूरियोसिटी आपकी तरफ ज़्यादा हो गई है। लोग ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ के बारे में ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं, आपके बारे में ज़्यादा जानने की कोशिश करते हैं, क्योंकि एक रीज़न तो ये है कि आप स्पिरिचुअली पावरफुल होते जा रहे हैं, तो आप ऐसी सोल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे जो कहीं ना कहीं अनहील हैं, okay, they are not heal और they are they have some negative traits और हैबिट्स, कुछ नेगेटिविटी है, तो ऐसी सोल्स को आप अपनी तरफ नेचुरली अट्रैक्ट करेंगे क्योंकि अब आप एक हीलर की फॉर्म में आते जा रहे हैं।
तो ऐसा ज़रूर होगा और ऐसा होता भी होगा कि ऐसे लोग जो हार्ट ब्रोकन हैं, पेन में हैं, जो बहुत नेगेटिव हैं, टॉक्सिक है, ऐसे लोग आपकी तरफ आसानी से अट्रैक्ट हो जाते होंगे, क्योंकि ऐसी एनर्जीज एक हीलर की तरफ नेचुरली अट्रैक्ट होती हैं, in search of healing, in search of relaxation. Okay, relaxation की और हीलिंग की खोज में अपने आप अट्रैक्ट होती हैं हीलर्स की तरफ। तो ऐसा हो सकता है। ओके, तो ये जो आपके अंदर मिस्टीरियसनेस क्रिएट हुई है, ये लोगों को और ज़्यादा क्यूरियस बनाती है आपकी तरफ। ओके, ज़्यादा इंटरेस्टेड बनाती है। मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है व्यूअर्स कि आपकी जो लव लाइफ होगी वो भी बहुत स्पिरिचुअल होगी। आपकी स्पिरिचुअल जर्नी ही है आपकी लव लाइफ, मुझे ऐसा लगता है। बहुत हद तक आपका रिश्ता, मुझे ऐसा लगता है कि ये तो सोलमेट हो सकते हैं, आप अपने सोलमेट के साथ डील कर रहे हैं या अपने ट्विन फ्लेम के साथ डील कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप एक ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं तो भी आप उसी स्पिरिचुअल जर्नी में हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ लवर्स का कार्ड है और ये एक डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है। अगर ये कार्ड आपको दिखाई देता है तो आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर दोनों लवर्स हैं लेकिन ऊपर डिवाइन है। ओके, डिवाइन इस कनेक्शन को गाइड कर रहे हैं। ऊपर पिक्चर में आप देख सकते हैं डिवाइन गाइड कर रहे हैं, प्रोटेक्ट कर रहे हैं इस कनेक्शन को। ओके, तो ये डिवाइनली गाइडेड कनेक्शन है, which means कि ये एक स्पिरिचुअल कनेक्शन है, ये एक आध्यात्मिक रिश्ता है, ये एक आत्मा का आत्मा से रिश्ता है और ये इस लाइफ से पहले भी रहा है। इस लाइफ से पहले भी आप एक दूसरे से मिल चुके हैं, एक दूसरे के साथ आपका यूनियन भी हुआ होगा, बट अलग-अलग लाइफ टाइम में ऐसा होता है, सेपरेशन भी होता है, आपका दोबारा मिलना होता है। जब तक आप एज अ पर्सन और जो आपकी सोल है वो पूरी तरीके से, पूरी तरीके से अवेकन नहीं हो जाती, पूरी तरह से आप लोग you know awake नहीं हो जाते, विजडम नहीं मिलती आपको, तब तक आप स्पिरिचुअल जर्नी में अपने आप को इम्प्रूव करने का तरीका ढूंढते रहते हैं, अपने आप को इम्प्रूव करते रहते हैं, डे बाय डे अपने आप को इमोशनली एंड मेंटली स्टेबल बनाते रहते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये जो कनेक्शन जो आपकी लाइफ में आएगा या जिसके साथ आप ऑलरेडी डील कर रहे हैं वो एक स्पिरिचुअल कनेक्शन होगा। पॉसिबिलिटी है कि वो एक ट्विन फ्लेम या सोलमेट कनेक्शन होगा, क्योंकि लवर्स का कार्ड है और सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड भी है। Six of cups soulmate relationships को और सोलमेट कनेक्शंस को दिखाता है, तो सोलमेट कनेक्शंस को ये सिक्स ऑफ कप्स दिखाता है। तो हो सकता है कि आप लोग सोलमेट के साथ भी डील कर रहे हों, किसी ऐसी सोल के साथ डील कर रहे हैं जो आपके सोल फैमिली से ही बिलोंग करती है। ओके, तो सेम सोल फैमिली का कोई पर्सन आपको मिला है तो हो सकता है आप उनके साथ डील कर रहे हैं।
ठीक है? और साथ ही साथ मुझे ये लग रहा है व्यूअर के व्यूअर्स के आपकी लाइफ में अगर आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं या आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं किसी पुराने पर्सन के साथ रीयूनियन, तो ज़रूर हो सकता है। किसी एक्स के साथ रीयूनियन हो सकता है आपका, या अगर रीयूनियन ना हो तो सिर्फ किसी ऐसे पर्सन से मुलाकात हो सकती है जिससे बहुत पहले आप कभी मिले थे, जिससे पहले आपका कनेक्शन था, जिससे बहुत पहले आपकी मित्रता थी, बातचीत थी। ओके, तो किसी ऐसे पर्सन से दोबारा भेंट हो सकती है, दोबारा आप मिल सकते हैं, ठीक है। और ये यूरिया, ये यूरिया <laughs> ये रीयूनियन जो है, ये आ, ऐसा भी हो सकता है कि आप पास्ट लाइफ में उनसे मिले थे और अब आप, अब आप इस लाइफ में भी उनसे दोबारा मिल रहे हैं, तो इसको भी रीयूनियन ही कहेंगे। अगर पिछली लाइफ में या उससे भी पहले जो भी पास्ट लाइफ्स हैं आपकी, तो आप जिनके साथ रिश्ते में थे, जिनके साथ आपका यूनियन हुआ था, उनके साथ आपका रीयूनियन हो रहा है, आप दोबारा मिल रहे हैं। या फिर इसी लाइफ में किसी एक्स को लेकर ये बात हो सकती है कि उनके साथ का आपका, उनके साथ आपका रीयूनियन हो रहा है, अगर इसी लाइफ में आपके कोई एक्स भी हैं। लेकिन अगर आप अपने सोलमेट से मिले हैं या ट्विन फ्लेम्स, ट्विन फ्लेम से मिले हैं, तो ये भी एक रीयूनियन ही है जो पिछली लाइफ में हुआ था और अब हो रहा है दोबारा इस लाइफ में। तो मुझे ऐसा लगता है। और किसी से अचानक आपका मिलना भी हो सकता है, कोई ऐसा पर्सन जो भूला बिसरा, आपको याद भी ना हो, आपको कांटेक्ट कर सकता है सोशल मीडिया पर, कहीं फ़ोन करके या कहीं मिलने की कोशिश कर सकता है, तो ये भी हो सकता है। ये चल रहा है आपकी लाइफ में। व्यूअर्स, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी जो लाइफ है वो अब बहुत बैलेंस्ड फॉर्म में आ रही है। पहले हो सकता है कि आपके साथ इनजस्टिस बहुत हुआ है, ये इनजस्टिस आपने देखा बहुत अपनी लाइफ में, एज इन जैसे आप जितना जितना एफर्ट लेते थे उतना आपको रिटर्न नहीं मिला। अभी किसी भी चीज़ में हो सकता है, पढ़ाई में, करियर में, प्यार में, परिवार में, आपने जितनी कोशिशें की उतना रिटर्न नहीं मिला। आप, आप अगर आप किसी के लिए खड़े रहे, किसी की सहायता की, किसी के सुख दुख में साथ दिया, तो लेकिन जब आपको ज़रूरत थी तब आपके पास कोई नहीं था। तो आपने हमेशा थोड़ा अनफेयर और इनजस्टिस अपनी लाइफ में देखा है कि करियर वाइज भी आपने अगर बहुत मेहनत की तो उस तरह का रिजल्ट या आउटकम आपको नहीं मिला जिस तरह का आप चाहते थे। बट अब ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में ना धीरे धीरे ही सही लेकिन बैलेंस्ड सब कुछ हो रहा है। लाइक जितना आप एफर्ट डाल रहे हैं उतना ही आपको रिटर्न भी मिलेगा, ओके। या जितना आपने एफर्ट डाला था लेकिन अब तक रिटर्न मिला नहीं था, अब तक आपको उसका कुछ आउटकम नहीं मिला था और आपको लग रहा था कि ये इनजस्टिस या अनफेयर रहा है अब तक आपके साथ। तो जैसे जैसे आप स्पिरिचुअल पाथ में जा रहे हैं, आप अपने आप को बैलेंस करते जा रहे हैं, तो ये सिचुएशंस भी बैलेंस हो रही हैं। यहाँ पर भी आपको जस्टिस मिलने वाला है या ऑलरेडी मिलना शुरू हो चुका होगा, ये आप जानते हैं कि जो आप डिज़र्व करते हैं या जिस चीज़ के लिए आपने एफर्ट्स लिए हैं वहाँ पर आपको भी रिटर्न मिलना स्टार्ट हो चुका होगा या होने लगेगा कुछ ही दिन में।
ओके, तो वहाँ पर भी फाइनेंसेस में भी मुझे लग रहा है कि आप जितना आपने हार्डवर्क किया है उतना आप ज़रूर गेन करने वाले हैं। ओके, हम्म, तो जस्टिस मिलने वाला है उन चीज़ों में जहाँ आपको अब तक ऐसा लगता था कि आपके साथ इनजस्टिस हुआ है, आपके साथ कुछ अनफेयर हुआ है। ठीक है, आप में से अगर कोई लाइक माँ बनना चाहता है, लाइक पेरेंट बनना चाहता है, तो वो भी पॉसिबल है। ओके, कोई प्रेग्नेंट हो सकता है, अगर आप ऐसा चाहते हैं तो ऐसा हो सकता है। ओके, मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है व्यूअर्स कि अब आपके पास ज़्यादा रुकने का समय या इंतज़ार करने का समय नहीं होगा। जिस भी चीज़ के लिए आप बहुत इंतज़ार कर रहे थे, अब आप इंतज़ार नहीं कर सकेंगे और, और अब आप एक्शन लेंगे। या तो परिस्थिति ऐसी आ जाएगी कि अब इंतज़ार कर ही नहीं सकते, अब तो एक्शन लेना पड़ेगा, या फिर आप, आप जिस चीज़ का वेट कर रहे थे वो चीज़ अब हो जाएगी, तो अब आप एक्शन लेना स्टार्ट करेंगे। क्योंकि मुझे यहाँ पर एक एक्शन ओरिएंटेड अप्रोच दिख रही है। मुझे नहीं पता कि आप किस तरफ एक्शन लेने वाले हैं, बट this is movement. आप कहीं मूव करने वाले हैं, किसी की तरफ जाने वाले हैं। ओके, तो मुझे नहीं पता कि आप किस तरफ अपने करियर की तरफ बढ़ रहे हैं इतने पैशन से, अपने प्यार की तरफ बढ़ रहे हैं इतने पैशन से। ओके, किसी भी चीज़ की तरफ, किसी भी लाइफ की, किसी भी गोल की तरफ इतने पैशन से, इतनी इंटेंसिटी से बढ़ रहे हैं। लेकिन मुझे लगता है कि अब आप और ज़्यादा रुकने वाले नहीं हैं। जो आपकी इच्छा थी, जो आपका ड्रीम था, जो आपकी रिक्वायरमेंट, आपकी वांट्स, वांट्स, जो आपकी वांट्स और आपकी डिमांड्स थी, उनकी तरफ मुझे लगता है कि अब आप एक्शन लेने वाले हैं और उसी तरफ मूव करने वाले हैं, उसी तरफ बढ़ने वाले हैं जहां आपको ये सब प्राप्त हो सके। मुझे ऐसा लगता है व्यूअर्स, अगर आपकी लाइफ में आ, ऐसा कोई, ऐसा कोई पार्टनर है या पर्सन है, रोमांटिक पार्टनर की बात कर रही हूँ, कि जिनके साथ आपका रिलेशन है, कनेक्शन है, लेकिन वहाँ पर डिफरेंसेस बहुत थे, तो हो सकता है ये आपके सोलमेट के साथ भी हो सकता है, या आपके ट्विन फ्लेम के साथ भी हो सकता है, जिसके साथ भी आप डील कर रहे हैं, कि बहुत डिफरेंसेस हो सकते हैं। कॉम्प्लेक्शन अलग अलग हो सकता है, कॉम्प्लेक्शन यानी स्किन कलर अलग अलग हो सकता है, ओके, उम्र अलग अलग हो सकती है। कॉम्प्लेक्शन का डिफरेंस मैंने इसीलिए बताया है क्योंकि एक फैक्ट के रूप में बताया है ताकि आपको पता लगे कि ऐसा अच्छा ऐसा भी है। ओके, तो हो सकता है कॉम्प्लेक्शन अलग अलग है और, और एज में डिफरेंस है, फैमिली बैकग्राउंड बहुत अलग अलग है, जहाँ से आप बिलोंग करते हैं, जहाँ से आपके पार्टनर बिलोंग करते हैं, पर्सन आपके बिलोंग करते हैं, वो अलग अलग जगह है, यानी कि जोग्राफिकल डिस्टेंस, कल्चरल डिफरेंसेस भी हो सकते हैं। ओके, और रिलीजन अलग अलग हो सकता है, बिलीफ सिस्टम अलग अलग हो सकता है, कास्ट आप लोगों की अलग अलग हो सकती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो आपकी स्पिरिचुअल जर्नी है, ये इन सभी इन सभी ऑर्थोडॉक्स विचारधाराओं को तोड़कर आगे बढ़कर दिखाने वाला एक एग्ज़ाम्पल सेट करेंगे। यानी कि जो भी ऐसी रिस्ट्रिक्शंस आ रही हैं या जो भी ऐसी लिमिटेशंस हैं जो डिफरेंसेस की वजह से आ रही हैं कि डिफरेंसेस है, ये डिफरेंसेस हैं, वो डिफरेंसेस हैं, तो वहीं आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में आप इसी चीज़ को सीखेंगे कि सभी डिफरेंसेस को आप इग्नोर कर पाएंगे। डिफरेंसेस कुछ नहीं होते, अलग-अलग जगह से बिलोंग करने के बाद, अलग-अलग, अ, you know होने के बाद, बहुत डिफरेंट होने के बाद भी आप लोग एक होकर दिखाएंगे या आप एक होंगे और उसी डायरेक्शन में वर्क करेंगे, उसी डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो ये भी आपके एक स्पिरिचुअल जर्नी का ही पार्ट है, दैट सभी डिफरेंसेस को आप एक रिबेल बन के, एक फाइटर बन के ख़त्म करें। इन सभी डिफरेंसेस को, ऐसे स्टीरियोटाइप्स को, ऐसे नेगेटिव सिस्टम्स, नेगेटिव सिस्टम्स को आप साइडलाइन करके एक नया एग्जाम्पल सेट करेंगे कि आपको इन चीज़ों से, इन डिफरेंसेस से और, अ, अ, ये, ये जो भी डिफरेंसेस हैं या जो भी गैप्स हैं, इनसे आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप एक ऐसा एग्जाम्पल सेट कर रहे हो क्योंकि आप स्पिरिचुअल रास्ते पर हो, यानी कि स्पिरिचुअल जर्नी में हो। आपको धीरे-धीरे सब समझ में आने लग रहा, आने लगेगा, ये आने लग रहा होगा कि ये सब चीज़ें, ये जो डिफरेंसेस हैं, ये सब, ये सब सिर्फ एक इल्यूजन है। इससे सच में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इससे, इससे कोई दो आत्माओं का मेल रोक नहीं सकता या कोई आपका आपसे ही मेल रोक नहीं सकता। Okay, when you want to be with, when you want to be one with someone, यानी कि अगर आप किसी के साथ एक होना चाहते हैं, ओके, तो ये सारे डिफरेंसेस बहुत मामूली बात हो जाएंगे। और यही स्पिरिचुअल जर्नी जो है ये आपको, अ, ये सिखा देगी, ये आपको इतना विजडम मिल जाएगा कि फिर ये छोटी-छोटी चीज़ें आपके लिए मैटर नहीं करेंगी। तो जैसा कि मैंने कहा कि आप कहीं मूव कर रहे हैं, मुझे ऐसा भी लगता है व्यूअर्स कि आप कहीं शिफ्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, किसी दूसरी सिटी जाने के बारे में सोच रहे हैं, या जाना पड़ सकता है, पढ़ाई, जॉब, करियर, कुछ और ट्रिप भी हो सकता है, ट्रिप करने जाएं, लेकिन कहीं जाने के बारे में, कहीं किसी मूवमेंट के बारे में आप सोच रहे हैं या आपकी लाइफ में ये अनएक्सपेक्टेड भी हो सकता है। ओके व्यूअर्स, तो मुझे यहाँ ऐसा लग रहा है। तो जो यहाँ पर मेन मैसेजेस मुझे मिले हैं वो आपकी स्पिरिचुअल जर्नी को लेकर मिले हैं कि आपकी स्पिरिचुअल जर्नी कैसे आपको एक बेटर ह्यूमन बीइंग बना रही है, आपकी स्पिरिचुअल जर्नी कैसे आपको आपका ही एक बेटर और बेस्ट कैसे ये स्पिरिचुअल जर्नी आपको आपका ही एक बेस्ट और बेटर वर्जन बना रही है। यानी कि आप ही हैं लेकिन आपका बेस्टेस्ट वर्जन, आपका बेटर वर्जन आप बन जाएंगे। आप इस स्पिरिचुअल जर्नी में ऐसे एक्सपीरियंसेस को, अ, महसूस करेंगे या ऐसे एक्सपीरियंसेस को डील करेंगे। ओके व्यूअर्स, चलिए मैं देखती हूँ डिवाइन आपको क्या गाइड कर रहे हैं यहाँ पे।
टेक एक्शन मैंने कहा ना कि अब आप और इंतज़ार नहीं करेंगे, अब आप एक्शन लेंगे। और डिवाइन ने भी आपको इस चीज़ के लिए एक कमांड दे दिया है, आपको अलाउ कर दिया है, परमिशन दे दिया है या आपको गाइड कर दिया है। टेक एक्शन यानी कि एक्शन लीजिए। और ये मैंने आपसे अभी कहा था कि अब आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंतज़ार नहीं करने वाले हैं किसी भी चीज़ का, अब आप एक्शन लेने वाले हैं, अपने ड्रीम्स की तरफ, अपने पैशन की तरफ बढ़ने वाले हैं। Okay, listen to your intuition, क्योंकि मैंने आपसे ऑलरेडी कहा कि आपकी इंट्यूशन, एक minute, listen to your intuition, क्योंकि मैंने आपसे ऑलरेडी कहा कि आप स्पिरिचुअली स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, तो आपकी इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग हो गई होगी, आपको आपकी इंट्यूशन बहुत कुछ गाइड कर देती होगी, आपको गाइडेंस मिलती होगी, आपको एंजल नंबर्स दिखते होंगे। ओके, तो आपको ये सब पहले से पता लगता होगा कि आपको कुछ गाइड किया जा रहा है, कुछ ऐसा है जो आपको हिंट दी जा रही है, बताने की कोशिश की जा रही है, कुछ साइंस आपको दिए जा रहे हैं ताकि उन साइंस को देखकर आप कुछ समझ पाएँ। तो यहाँ पर मैसेज भी यही है डिवाइन का, लिसन टू your intuition, क्योंकि आपकी इंट्यूशन आपको कुछ गाइड कर रही है। और ये मैसेज मैंने आपको स्टार्टिंग में ही दे दिया था कि व्यूअर्स आप स्पिरिचुअली बहुत पावरफुल हो गए हैं, तो आपकी इंट्यूशन भी बहुत स्ट्रांग हो गई है, तो आपकी इंट्यूशन आपको गाइड करती होगी, कर रही होगी और आपको अपनी इंट्यूशन की सुननी है। Okay, listen to your intuition. Yes, give me a second. Hmm, friendliness. मुझे ऐसा लगता है व्यूअर्स कि कोई दो लोग हैं जो वो एक होने वाले हैं। You can see this card, let me show the picture of this card. देखिए कैसे एक पिंक ट्री है, एक येलो ट्री है, और कैसे ये एक दूसरे से मिलकर एक ऑरेंज कलर क्रिएट कर रहे हैं in the mid of it. Okay, which means कि दो अलग-अलग कलर के पेड़ हैं, दो अलग-अलग कलर के इनके ऊपर पत्ते हैं। ओके, और जब ये मिल रहे हैं तो एक डिफरेंट कलर क्रिएट कर रहे हैं, विच मीन्स कि दो अलग-अलग, विच मीन्स जो मैंने आपसे ऑलरेडी अभी कहा था डिफरेंसेस, दो ऐसे लोग जो डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस और, अ, प्लेसेस और कल्चर्स और सिस्टम्स से बिलोंग करते हैं, बहुत डिफरेंसेस हैं उनमें, लेकिन वो एक होंगे।
और एक ब्यूटीफुल एग्ज़ाम्पल सेट करेंगे और वही यहाँ पर दिख रहा है। इस ट्री से मुझे वही एग्ज़ाम्पल दिख रहा है। ओके व्यूअर्स, तो ये थी रीडिंग, ओके, कि आपकी लाइफ में क्या चल रहा है and what is the current situation and what is the upcoming situation. I hope इस रीडिंग ने आपको थोड़ा बहुत गाइड किया है। अगर इस रीडिंग ने आपको वन परसेंट भी गाइड किया है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ये रीडिंग आपसे एक्यूरेटली मैच करती है या कुछ परसेंट करती है, बताएं ज़रूर। और सब्सक्राइब करें Dream tarot channel को और बन जाएं Dream tarot family का हिस्सा। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि मैं पर्सनल रीडिंग नहीं देती, तो कमेंट्स में अगर कोई मेरे नाम से या मेरे चैनल के नाम से आपको कोई व्हाट्सएप नंबर या मोबाइल नंबर देता है तो उसका विश्वास ना करें, वो एक फ्रॉड है, स्कैम है, क्योंकि मैं पर्सनल रीडिंग्स नहीं देती और ना ही मैंने कोई कॉन्टैक्ट डिटेल दिया है। Okay viewers, thank you so much for giving me your precious time. चलिए फिर मिलते हैं अगली रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye family, bye bye angels, love you all, bye bye.